आज हम ये वाले इंग्लिश वर्ड सीखेंगे और अपनी spoken vocabulary को इम्प्रूव करेंगे। सो फर्स्ट वर्ड इज दौरा। कई लोगों को कुछ इस तरह से दौरे आते हैं और मुंह से झाग निकलने शुरू हो जाते हैं। दौरे को हम इंग्लिश बोलते हैं सीजर। सीजर मतलब दौरा। नेक्स्ट घुटने टेकना। प्रार्थना करने के लिए या फिर किसी के सामने हार जाने पर हम घुटने टेक देते हैं। घुटने टेकने को हम इंग्लिश बोलते हैं नील डाउन। नील डाउन मतलब घुटने टेकना। नेक्स्ट आपा खोना यानी कि गुस्सा आना। कई लोग छोटी छोटी बातों पर अपना आपा खो देते हैं। बाय द वे आपा खोने को हम इंग्लिश बोलते हैं लूज टेम्पर। लूज टेम्पर मतलब आपा खोना। नेक्स्ट चमत्कार। जैसे कोई महात्मा अगर किसी बीमार को चुटकी बजाकर ठीक कर दे तो ये एक चमत्कार ही होता है। चमत्कार को हम इंग्लिश बोलते हैं मिरेकल। मिरेकल मतलब चमत्कार। नेक्स्ट वर्ड है नौसिखिया यानी कि ऐसा इंसान जिसे तजुर्बा ना हो, नया नया सीखा हो। नौसिखिए को हम इंग्लिश में बोलते हैं नोविस। नोविस मतलब नौसिखिया। नेक्स्ट है मजबूरी। जैसे कि स्कूल में दिए हुए काम को पूरा करना स्टूडेंट्स की मजबूरी होती है। मजबूरी को हम इंग्लिश में बोलते हैं कंपल्शन। कंपल्शन मतलब मजबूरी। नेक्स्ट है जादू टोना, जो कि चुड़ैल या तांत्रिक लोग करते हैं कोई गलत काम को पूरा करने के लिए। जादू टोने को हम इंग्लिश बोलते हैं विचक्राफ्ट। विचक्राफ्ट मतलब जादू टोना। नेक्स्ट जलेबी। जलेबी तो आपने खाई होगी किसी रेडी पर या फिर घर में बनाकर। जलेबी को हम इंग्लिश में बोलते हैं फनल केक। फनल केक मतलब जलेबी। नेक्स्ट लंगड़ाना। पैर में चोट लगने पर हम लंगड़ा कर चलते हैं कुछ इस तरह से। लंगड़ाने को हम इंग्लिश में बोलते हैं लिम्प। लिम्प मतलब लंगड़ाना। नेक्स्ट वर्ड है तुतलाना। बच्चे अक्सर ठीक से बोल नहीं पाते, वो तुतलाकर बोलते हैं, जो हमें बड़ा फनी लगता है। तुतलाने को हम इंग्लिश बोलते हैं लिस्प। लिस्प मतलब तुतलाना। नेक्स्ट वाहन कब्जे में लेना। बाइक वगैरह के पेपर पूरे ना हो या फिर नो पार्किंग जोन में गाड़ी खड़ी करने पर पुलिस वाले हमारी गाड़ी को कब्जे में ले लेते हैं और फिर हमें फाइन भरकर छुड़वानी पड़ती है। वाहन कब्जे में लेने को हम इंग्लिश में बोलते हैं इम्पाउंड। इम्पाउंड मतलब वाहन कब्जे में लेना। नेक्स्ट भागकर शादी करना। अखबार वगैरह में आपने पढ़ा ही होगा कि कोई लड़का और लड़की घर से भागकर शादी कर लेते हैं। भागकर शादी करने को हम इंग्लिश में बोलते हैं एलोप। एलोप मतलब भागकर शादी करना। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक एंड शेयर कर दीजिए मेरी वीडियो को। और डिस्क्रिप्शन में मेरा एक और चैनल है, उसे भी जरूर देख लेना। नेक्स्ट है भड़ास निकालना यानी कि अंदर का गुस्सा निकालना। जैसे हम अपनी भड़ास अक्सर बच्चों पर निकाल लेते हैं। भड़ास निकालने को हम इंग्लिश बोलते हैं पॉप ऑफ। पॉप ऑफ मतलब भड़ास निकालना। नेक्स्ट है मोल भाव करना। औरतें करती है ना मोल भाव दुकानों पर कि भैया ठीक ठीक रेट लगा लो, हम तो आपके रोज के कस्टमर हैं। मोल भाव करने को हम इंग्लिश में बोलते हैं बार्गेन। बार्गेन मतलब मोल भाव करना। नेक्स्ट है भंडारा। गुरुद्वारे में या फिर किसी और जगह आपने भंडारा तो लगा देखा ही होगा, जिसमें लोग अक्सर मिलकर प्रसाद या खाना खाते हैं। भंडारे को हम इंग्लिश में बोलते हैं फीस्ट। फीस्ट मतलब भंडारा। नेक्स्ट वर्ड है बड़बड़ाना। जैसे कई हस्बैंड्स की आदत होती है फालतू में अपनी पत्नी पर बड़बड़ाने की। बड़बड़ाने को हम इंग्लिश में बोलते हैं ग्रम्बल। ग्रम्बल मतलब बड़बड़ाना। नेक्स्ट है नपुंसक यानी ऐसा इंसान जिसमें कोई सेक्सुअल कमी हो और जो अपने पार्टनर की ख्वाहिश पूरी ना कर सके। नपुंसक को हम इंग्लिश बोलते हैं इंपॉर्टेंट। इंपॉर्टेंट मतलब नपुंसक। नेक्स्ट लार टपकाना। बच्चों की लार टपकती है ना, या फिर सोते हुए हमारे मुंह से लार अक्सर टपकती है। लार टपकाने को हम इंग्लिश बोलते हैं ड्रूल ओवर।
ड्रूल ओवर मतलब लार टपकाना। नेक्स्ट है खिलना, यानी फूल का खिलना, जो कि सबको अच्छा लगता है जब कोई फूल खिलता है। खिलने को हम इंग्लिश बोलते हैं ब्लूम। ब्लूम मतलब खिलना। और मुरझाना, किसी फूल का या फिर पौधे का जब उसे पानी वगैरह नहीं देते हम, मुरझाने को हम इंग्लिश बोलते हैं श्राइवल। श्राइवल मतलब मुरझाना। नेक्स्ट सिर खुजाना, कुछ इस तरह से हम अपना सिर खुजाते हैं जब हमें कोई कंफ्यूजन होता है। सिर खुजाने को हम इंग्लिश बोलते हैं स्क्रैच हेड। स्क्रैच हेड मतलब सिर खुजाना। नेक्स्ट है महबूबा, यानी वो औरत जिसे हम प्यार करते हैं। महबूबा को हम इंग्लिश बोलते हैं बिलव्ड। बिलव्ड मतलब महबूबा। नेक्स्ट है सिर फिरना, बोलते हैं ना तेरा सिर फिर गया है क्या, यानी कि तू पागल हो गया क्या। सिर फिरने को हम इंग्लिश बोलते हैं टर्न क्रेजी। टर्न क्रेजी मतलब सिर फिरना। And the last word is शुभ चिंतक, मतलब ऐसा इंसान जो हमारे बारे में अच्छा सोचता हो और हमारा भला चाहता हो। शुभ चिंतक को हम इंग्लिश बोलते हैं वेल विशर। वेल विशर मतलब शुभ चिंतक। इन दोनों के आंसर्स राइट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, और जाने से पहले प्लीज मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका सब्सक्राइब ही मेरा हिम्मत बढ़ाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।